हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है एकदम बेसिक लेवल से, और जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा वो भी सीख सकते हैं vocab. और हमारी ये क्लास होती है फाइव पी एम पे डेली, ठीक है। और इसमें हम नया करते क्या है, हमारी क्लास दूसरे की क्लास से डिफरेंट क्या है। दूसरे लोग भी Mnemonics का इस्तेमाल करते हैं vocab बताने के लिए, तो हम इसमें नया ये करते हैं कि हम पिक्चर का यूज करते हैं, पिक्चर टेक्निक यूज करते हैं, उसको स्टोरी के फॉर्म में डिपिक्ट करते हैं ताकि आपको वो स्टोरी याद रहे। जब भी आप vocab का वो वर्ड देखो exam में तो आपको वो स्टोरी स्ट्राइक कर जाए और आप आसानी से आंसर कर पाओ, ठीक है। और ये एक कंप्लीट क्लास है, ठीक है। इसमें आपको english के ग्रामर के रूल्स भी मिलते हैं, ठीक है, और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करवाता हूँ। तो एक ये पच्चीस से तीस मिनट की क्लास होती है जो कि आपके पूरे english के लिए एकदम पैनेसिया है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना क्लास। और जैसा कि पता है कि मैं क्लास के लास्ट में एक होमवर्क क्वेश्चन भी देता हूँ जिसके आंसर करने पर होते हैं आपको, और आपको ये करने पड़ते हैं। हमारे क्लास एंड होती है फाइव पी एम पे डेली प्रीमियर होती है, तो फाइव ट्वेंटी फाइव तक एंड हो जाती है। तो आपको फाइव थर्टी से लेके रात के दस बजे तक सेम डे अगर आप करते हो कमेंट तो मैं आपका कमेंट इंक्लूड करूंगा, अदरवाइज मैं उस कमेंट को इंक्लूड नहीं कर पाऊंगा, ठीक है, तो उसके लिए सॉरी। तो कल का जिन्होंने आंसर किया क्वेश्चन का, obsessive desire to lose weight by refusing to eat का वन वर्ड बनाना था, वह है एनोरेक्सिया। सबने सही बताया, वो है मधुलिका पाटिल, कृष्णकांत, स्वाति, ज्योतिर और विजय लक्ष्मी ने, ठीक है। कॉन्ग्रेचुलेसन आप लोगों को कि आप लोग सही सही आंसर कर रहे हो, ऐसे ही आंसर करते रहिए, हमें भी motivation मिलता है जब आप आंसर करते हो कि हमारा पढ़ाया हुआ आपको समझ आ रहा है। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो आज का जो फर्स्ट वर्ड है वो है एंथोलॉजी। एंथोलॉजी मतलब होता है संग्रह, किसी भी चीज का कलेक्शन बोल सकते हो, कंपाइलेशन बोल सकते हो, कंपेंडियम बोल सकते हो, तो ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। Antonyms की बात करें तो डिस्पर्स मतलब उथल पुथल हो, इधर उधर हो, डिस्पर्स तो होता है, तितर बितर बोलते हैं इसको। तो <clears throat> लॉजी जो शब्द होता है वो स्टडी से रिलेटेड होता है, ठीक है। अगर आपकी स्टडी लॉजी से स्टडी ले लो, अगर आपकी स्टडी अंत होती है या फिर आप कोई होली बुक की स्टडी अंत करते हो तो आप देखते हो कि उसमें कलेक्शन होता है छोटे छोटे लघु कथाओं की, छोटी छोटे मारे बहुत सारी लघु कथाएं होती हैं, बहुत सारी पोएम्स होती हैं, तो उन सब का जो संग्रह कहलाता है उसी को बोलते हैं एंथोलॉजी, ठीक है। तो जब आप होली बुक को देख लो, यहाँ से आप लोग अंत कर दोगे होली बुक को की स्टडी को, तो आपको क्या मिलेगा, उसमें एक संग्रह कलेक्शन मिलेगा छोटे छोटे स्टोरीज पोएम्स की, जो कि अलग अलग लोगों ने लिखा होगा, अलग अलग पोइट होंगे, ठीक है। तो उनका कलेक्शन एक कंपाइलेशन होता है। चलिए नेक्स्ट की बात कर ले।
नेक्स्ट है एंटीसिपेट। एंटीसिपेट मतलब होता है पूर्वानुमान, ठीक है। एक्सपेक्ट, फोरसी, प्रिडिक्ट, मतलब पहले से आप प्रिडिक्ट करते हो कि क्या होने वाला है। जैसे आप देख सकते हो इस बंदे ने पहले ही अम्ब्रेला ओपन कर लिया, क्योंकि इसने बादल देखा तो इसने पहले ही अनुमान लगा लिया कि आज बारिश होगी। जैसे हम लोग करते हैं ना, कभी सुबह उठे और देखे कि बादल लगी हुई तो हम ऐसे एज्यूम करते हैं कि आज बारिश होगी तो आज हमें स्कूल नहीं जाना है। बचपन में हम ऐसा किया करते थे, ठीक है। आप यहाँ भी कार्टून देख सकते हो, ये अनुमान लगा रहा है कि अगर मैं हैमर से इस पे जमीन पे मारता हूँ तो उसमें से कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट निकलेगा, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है, ठीक है। तो हमारी जो प्रिडिक्शन होती है जरूरी नहीं कि वो हंड्रेड परसेंट सही हो। तो इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो वो होता है एस्टोनिम्स, एस्टोनिशमेंट होता है, ठीक है। इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो वो होगा एस्टोनिशमेंट, मतलब होता है आश्चर्य, ओके। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारा एंटीपैथी, ठीक है। एंटीपैथी मतलब होता है घृणा करना, dislike, hostility, aversion, ill will बोल सकते हैं। तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो, एंटीपैथी को लिख सकते हो एंटी पति, ठीक है। अगर वाइफ की बात करें तो हमेशा एंटी पति होती है, अगर पति ने कुछ कहा तो उसके एकदम अपोजिट दी जाती है, और पति उनको कभी पसंद नहीं आता अपना, उसमें हमेशा कमी निकालते रहती है, मतलब डिसलाइकिंग होता है, ठीक है, एवर्जन होता है, इल विल होता है। अब देख पा रहे होगे यहाँ पे पति बेचारा गुस्सा हो गया क्योंकि पत्नी इसको बार बार कुछ ना कुछ सुनाते रहती है। तो ऐसे रखो, एंटीपैथी मतलब एंटी पति, और पति से घृणा हो ही जाती है, डिसलाइक। एंटोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा लाइकिंग, एफिनिटी, ठीक है। बस मैं याद करने के लिए Mnemonics बता रहा हूँ एंटीपैथी, इसका मतलब ये नहीं कि मैं इसके खिलाफ हूँ या कुछ भी है, ठीक है। मैं बस आपको याद कर पाऊँ इसलिए बना रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट की बात करता हूँ। नेक्स्ट है एपैथी। एपैथी मतलब होता है उदासीनता, indifference, lack of interest, passivity, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। तो एपैथी को आप याद कैसे कर सकते हो कि अगर आपका कोई अच्छा सा पाथ हो, आप किसी के साथ जा रहे हो, किसी हम सफर के साथ जा रहे हो जो आपका फेवरेट पर्सन हो, अगर पाथ एंड हो जाए तो क्या होगा? अब पाथ एंड, जब पाथ एंड हो जाएगा तो हम क्या हो जाएंगे, सैड हो जाएंगे, उदास हो जाएंगे, ठीक है। अगर आपका बर्थडे हो और केक ही ना आए तो एपैथी ये भी हो सकता है। तो एपैथी आप ऐसे लिख सकते हैं, ए पाथ, ठीक है, एपैथ हो गया। एपैथी मतलब जब आप किसी पाथ पे जा रहे हो, आपका फेवरेट पर्सन हो और पाथ एंड हो जाए तो आप उदास हो सकते हो, इनडिफरेंस हो जाते हो, ठीक है। इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा इंथुजियाज्म, इंटरेस्ट, पैशन। इंथुजियाज्म मतलब होता है उत्साह, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
नेक्स्ट है एपेक्स। एपेक्स मतलब होता है शिखर, ठीक है, एपेक्स मतलब है शिखर, टॉप बोल सकते हैं, पीक, सबमिट, जेनिथ, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए, ठीक है। अगर आप देख लो यहाँ पे ये, ये एक पिरामिड है, तो पिरामिड का बेस होता है और ये एक टॉप होता है, एपेक्स इसको बोलते हैं, ठीक है। Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा बॉटम, नादिर, बॉटम मतलब होता है तल, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन बनता है कि which is apex court in India, तो सबको पता है सुप्रीम कोर्ट है, तो आप ऐसा करके याद कर सकते हैं, एपेक्स जो होता है जो टॉप मोस्ट होता है, पीक, सबमिट, जेनिथ बोल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, जो मैंने कल होमवर्क दिया था, एनोरेक्सिया। एनोरेक्सिया मतलब होता है वजन कम करने के लिए भोजन का त्याग। ऐसा ऑब्सेशन हो जाता है कि वेट कम करने के लिए हम खाना खाना ही बंद कर देते हैं। अब देख पा रहे हो कि अगर खाना खाना बंद कर दो तो क्या हो जाएगा, ऐसे हो जाओगे आप। तो obsessive desire to lose weight by refusing to eat, ठीक है, वजन कम करने के लिए भोजन का त्याग कर देना। देखिए इस वर्ड का ओरिजिन ग्रीक में हुआ है, ठीक है। एन का मतलब होता है विदाउट और ओरेक्सिया मतलब होता है भूख, एप्टाइट, ठीक है, बिना भूख का मतलब भोजन के। अब जब भूख ही नहीं लगेगा तो भोजन ही नहीं करोगे तो आप ऐसे बन जाओगे। अब याद रखना इस पिक से कि एनोरेक्सिया का मतलब होता क्या है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एंथोलॉजी, ठीक है। एंथोलॉजी मतलब है पद्य संग्रह। अभी हमने Synonyms Antonyms में किया था एंथोलॉजी का, तो क्या बताया था कि कलेक्शन होता है पोएम का, स्टोरी का, जो कि रिटर्न होता है डिफरेंट पीपल से, लेकिन पब्लिश किया जाता है एक कलेक्शन में, ठीक है, एक ही फॉर्म बुक में किया जाता है। तो आप देख पा रहे हो कि ये सब यहाँ देख लो, ये अलग स्टोरी है, ये अलग स्टोरी है, ये अलग स्टोरी है, कार्टून्स की सारी अलग स्टोरी अगर एक बुक में हो तो वो एंथोलॉजी होगी। सबके जो राइटर है अलग अलग है, लेकिन एक बुक के फॉर्म में जब हम इसको यूज करते हैं तो वो हो जाता है एंथोलॉजी कहलाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट की बात करें। नेक्स्ट है एंथ्रोपोलॉजी। एंथ्रोपोलॉजी मतलब होता है मानव विज्ञान, ठीक है। ये वर्ड मैं डिस्कस कर चुका हूँ, फिर भी कर रहा हूँ डिस्कस, क्योंकि प्रीवियस क्लास आपने जब देखा होगा तो आपको पता होगा कि ये वर्ड डिस्कस हो चुका है already. The study of human race specially of its origin, development, customs and beliefs, ठीक है। एंथ्रो मतलब होता है ह्यूमन, ठीक है, ह्यूमन बींग्स, एंथ्रोपो ह्यूमन बींग्स के लिए होता है, लॉजी होता है स्टडी, ठीक है, मानव विज्ञान। तो एंथ्रोपोलॉजी में क्या करते हैं, हम स्टडी करते हैं कि कैसे ह्यूमन का रेस इवॉल्व हुआ, उसका डेवलपमेंट कैसे हुआ, उसके कस्टम्स क्या थे, बिलीफ्स कैसे थे। देख पा रहे हो कैसे ह्यूमन इवॉल्व होता चला गया, होता चला गया, और अभी बैठ के मेरी क्लासेस देख रहे हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है एंटीसिपेट। ये वर्ड भी आज Synonyms में कर रखा है हमने। तो एंटीसिपेट मतलब होता है आशा करना, यानी कि फॉरकास्ट करना, हमें ऐसा पूर्वानुमान होता है, ठीक है। लुक फॉरवर्ड टू मतलब आगे की तरफ हम देखते हैं, पहले से प्रिडिक्ट कर देते हैं चीज़ों को, ठीक है, कि ऐसा होने वाला है। अगर हम बादल देखते हैं तो हम प्रिडिक्ट कर देते हैं कि आज बारिश होगी।
तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारा एंटीडोट। एंटीडोट होता है विषहर औषध, मतलब ऐसा मेडिसिन जो कि आपको रिलीफ पहुंचाए किससे, पॉइजन से, ठीक है। अब medicine to nullify the effect of poison, ठीक है। अगर हेट पॉइजन है तो लव क्या है, उसका एंटीडोट है। ऐसे आप याद रखना, हेट पॉइजन है और एंटीडोट उसका क्या होगा, love. Love is antidote to hate, okay. चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा ईडियम एंड फ्रेजेस का सेक्शन आ गया। जैसा कि आपको पता है कि हम ईडियम एंड फ्रेजेस भी डिस्कस करते हैं। तो आज का जो पहला ईडियम एंड फ्रेज है वो है अ मूट पॉइंट, एक विवादास्पद बिंदु, ऐसा पॉइंट जिस पे आप विवाद कर सको, जिससे कोई अंत ही ना हो, विवाद चलता ही रहे, डिबेटेबल बोल सकते हैं, ठीक है। अगर आप जैसे कि ये दो ग्रुप है, इस ग्रुप ने इसने कहा कि पहले अंडा आया और ये कह रहा है नहीं पहले मुर्गी आई, ठीक है। तो अब ये जो टॉपिक है ये विवाद पे ही जाएगा, इसका कोई और अंत नहीं। देख पा रहे हो ये मुर्गी का बच्चा ये कह रहा है नहीं नहीं पहले अंडा आया, ये कह रहा है कि नहीं पहले मुर्गी आई। तो इस बात पे ये मूट पॉइंट है कि पहले कौन आया, चिकन और एग, ठीक है। तो मूट पॉइंट और म्यूट कह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है अ नीडल इन हे स्टैक, मतलब क्या होता है, घास के ढेर में सुई, ठीक है। घास के ढेर में आपको सुई ढूँढने को बोले तो आपको बहुत परेशानी होगी, ऐसी चीज जिसे ढूँढने में परेशानी हो। देख पा रहे होंगे ये लेंस लेके देख रहा है कि यहाँ पे नीडल छुपा है घास के ढेर में, और ये बंदा अंदर सर मार के देख रहा है कि भाई घास के ढेर में खोज रहा है, नीडल को मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो बहुत ही परेशानी वाला टास्क होगा। Something that is very difficult to locate, okay, attempting something impossible. आप ऐसे फिगर याद रखना कि बंदा सर घुसा रखा है और खोज रहा है क्या, तो नीडल खोज रहा है कहाँ, घास के ढेर में। चलिए नेक्स्ट की बात कर ले। नेक्स्ट है अ निग नॉग, मतलब क्या होता है, मतलब होता है अकल का अंधा, या फिर आप उसको बोल सकते हैं मूर्ख, अ फूल, फुलिश पर्सन। आप यहाँ देखो ये बंदा जिस डाल पे बैठा है उसी को काट रहा है, जब ये काटेगा तो खुद भी गिर जाएगा, इसका ही नुकसान है, तो ये क्या है, मूर्ख है। आप ऐसे देख सकते हो। सेकंड देख लो, ये कह रहा है बच्चा डैड देखो यहाँ पे मेरे इस टी शर्ट को यहाँ पे इसके स्टिच हट गया है, आप इसे स्टिच कर दो। इसका डैड बोला ऑफ कोर्स। इसने किया क्या, टी शर्ट नहीं निकाला इसका, डायरेक्ट बच्चे को ही डाल के सिलना स्टार्ट कर दिया। तो ये क्या है, मूर्खी है। तो आप इस फिगर को याद रखना और इस फिगर को याद रखना, निगनॉग, ठीक है। ये देखो नाइजीरियन पर्सन है, यहाँ से निग ले लो नाइजीरियन के लिए, निगनॉग, ठीक है। तो आपको ऐसे याद रहेगा निग नाइजीरियन पर्सन, ठीक है, ऐसे आपको याद रहेगा ये नाइजीरियन बच्चा था। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं।
नेक्स्ट है a pain in the neck. A pain in the neck मतलब असहनीय आदमी, ऐसा पर्सन जिसको आप सह नहीं सकते। अगर आपके सिबलिंग्स होंगे तो वो बहुत ही परेशान करते हैं, तो आप उसको सह नहीं पाओगे, ठीक है। समवन और something that is annoying, irritating और नॉनसेंस, ठीक है। ऐसा कोई चीज या फिर कोई पर्सन है जो कि आपको हमेशा तंग करता है, इरिटेट करता है, तो वही होगा a pain in the neck, ठीक है। अब देख लो जैसे कि दो बच्चे हैं तो वो मदर के लिए पेन इन नेक ही होते हैं, क्योंकि दोनों झगड़ने लगे तो फिर मदर के लिए उनको कंट्रोल करना बहुत ही डिफिकल्ट होता है। अब देख सकते हो ये बंदा बहुत शरारती अपनी बहन को बहुत परेशान कर रहा है, तो इसके लिए ये a pain in the neck ही है, इस आदमी को सह नहीं सकती ये आप। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है पेनलोप्स वेब, ठीक है, मतलब होता है अनंत। ए पेनीलोप्स वेब्स मतलब होता है अनंत, एंडलेस बोल सकते हैं। अब इस बंदे को देखो यहाँ पे, ये सर्कुलर में दौड़ रहा है, ये सोच रहा है कि अब मेरा पाथ एंड होगा, अब पाथ एंड होगा, अब पाथ एंड होगा, लेकिन आप सभी को पता है कि ये सर्कुलर वे में है तो पाथ का एंड पॉसिबल नहीं है ये, ठीक है। ऐसा काम जो खत्म ना हो, ऐसा काम कर रहा है जो कि खत्म ही नहीं होगा, एंड एंडलेस जॉब होता है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट हमारा पेंडोरा बॉक्स हो गया, मतलब भानुमति का पिटारा खोलने का टाइम आ गया। आप सभी को पता है कि जब हम भानुमति का पिटारा खोलते हैं तो उसमें क्या होता है, तो उसमें होता है हंड्रेड गोल्डन रूल्स, ठीक है, ग्रामर के, जिसके हेल्प से हम एरर detection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट को क्वेश्चन करते हैं। और अभी तक मैंने थर्टीन रूल डिस्कस कर दिया और अभी हमारा पार्टिसिपल्स एंड इन्फिनिटिव्स का सेक्शन चल रहा है, जिसमें हम आज फोर्टीन रूल डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल है, तो ध्यान से देखिएगा। Bare infinitive is used after modal auxiliary, ठीक है, मॉडल वर्ब होगा, मॉडल एक्सिलरी होगा, उसके बाद हम बेयर इन्फिनिटिव का यूज करते हैं, जैसे can, could, may, might, shall, should, will, would, must, dare not, need not, और ये सब आए तो इसके बाद हम बेयर इन्फिनिटिव का इस्तेमाल करते हैं। अगर बेयर इन्फिनिटिव के अलावा कोई भी इन्फिनिटिव लगा हो तो वो इनकरेक्ट होगा। एग्जाम्पल देख लो इनकरेक्ट सेंटेंस का, you need not to work hard. अब अभी यहाँ पे देखा कि नीड नॉट जो है वो मॉडल एक्सिलरीज है, ठीक है, तो इसके बाद हमें बेयर इन्फिनिटिव लगाना है, तो टू यहाँ पे रॉन्ग हो गया, तो करेक्ट क्या होगा, you need not work hard, ठीक है। ये पढ़ने में आपको सही लगेगा कि you need not to work hard, लेकिन ये ग्रामेटिकली एरर है, ठीक है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब आप एरर detection के क्वेश्चन करोगे या फिर सेंटेंस इंप्रूवमेंट के, तो आपको पढ़ने में अटपटा नहीं लगेगा, you need not to work hard, पढ़ने में अटपटा नहीं लगेगा, आपको लगेगा इसमें नो एरर है, नो इंप्रूवमेंट है, यहीं पे आप गलत कर लोगे। तो आपको इस रूल को याद रखना है, ये काफी बार पूछा जा चुका है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आंसर का सेशन आ गया। आपको दस सेकेंड मिलेंगे। आज शिफ्ट टू की बात करेंगे फाइव दिसंबर के, ठीक है। दस सेकेंड मिलेंगे क्वेश्चन के आंसर करेंगे। तो चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है। आप आपको सिनोनिम्स बताना है अमेंड का, ठीक है। चार ऑप्शन है, रेक्टिफाई, हार्म, इंपेयर, वर्सन। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया। आप लोगों ने अभी तक आई होप आंसर कर दिया होगा और सही सही आंसर किया होगा। तो अमेंड का जो सिनोनिम्स होगा वो होगा रेक्टिफाई। मैं आपको बता चुका अमेंड करना मतलब कि उसमें संशोधन करते हैं, सुधार करते हैं, कंप्लीटली चेंज नहीं करते, जो है उसी में जो हमारी त्रुटि होती है, जो भी एरर होती है उसको सुधार करते हैं, ठीक है। हार्म मतलब आपको पता है नुकसान पहुंचाना, इम्पेयर मतलब होता है दुर्बल करना, ठीक है, दुर्बल बना देना, कमजोर बना देना, ठीक है। और वर्सन मतलब आपको पता ही है, वर्सन मतलब बदतर हो जाना। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा आपको अप्रोप्रिएट इडियम फिल करना है इस सेंटेंस में, ठीक है। सेंटेंस है the trainee wanted to know the dash of the course to get a better understanding of the job prospectus. चार ऑप्शंस है। फर्स्ट ऑप्शन है इंस एंड आउट, सेकेंड है बर्ड्स आई व्यू, थर्ड है क्राइंग नीड, फोर्थ है टॉल टॉक। आई होप आप लोगों ने अभी तक आंसर कर ही दिया होगा, आपका टाइम भी अप हो गया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा इंस एंड आउट। तो इंस एंड आउट मतलब होता क्या? इंस एंड आउट मतलब होता है कंप्लीट डिटेल, ठीक है। अगर आप कहीं पे ट्रेनिंग की तरह काम करना चाहते हो किसी भी कोर्स में या कहीं भी जॉब पे जाते हो, तो आप क्या करते हो, उसका कंप्लीट डिटेल निकालते हो कि जॉब प्रोस्पेक्टस है क्या, इसमें हमें क्या-क्या करना है, नहीं करना है। तो जॉब प्रोफाइल के लिए आप सारा कुछ पहले से विवरण लेते हो, तो वही होगा ins and out. Bird's eye view आपको मैं बता चुका हूँ, सरसरी निगाह, ठीक है। बर्ड आपने देखा होगा कि बर्ड बहुत हाइट पे बैठा था और उसने एक व्यू में सारी कुछ को देख लिया था, ठीक है। और बात कर ले क्राइंग नीड। क्राइंग नीड मतलब होता है अत्यंत आवश्यक, ठीक है, अ वेरी ऑब्वियस नीड, ऐसा नीड जो कि बहुत ही आवश्यक हो, क्राइंग नीड। टॉल टॉक मतलब हो गया लंबी लंबी बोलना, बड़ी बड़ी फेंकना, ठीक है, बोस्ट करना। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है इम्पीड का मतलब। चार ऑप्शन है, इंटेंड, प्रॉम्प्ट, रेस्पाइट, हिंडर। चलिए फटाफट आंसर कीजिएगा, बहुत इजी। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया। आप लोगों ने आई होप आंसर कर दिया होगा और सबके आंसर सही होंगे। तो इसका जो सिनोनिम्स होगा इम्पीड का होता है हिंडर, ठीक है। इम्पीड मतलब होता है बाधा डालना, इसको आप बोल सकते हैं हिंडर तो हो ही गया, और भी देख लो सिनोनिम, वो हो जाएगा ऑब्स्ट्रक्ट, ठीक है, ऑब्स्ट्रक्ट बोल सकते हैं, हैम्पर बोल सकते हैं, हैम्पर भी इसका सिनोनिम्स है। इंटेंट मतलब क्या होता है, जानबूझ के करना, इरादा रखना, प्लान करके करना कोई भी चीज, ठीक है। अब प्लान करके कुछ कर रहे हैं मतलब कि जानबूझ के कर रहे हैं, ठीक है, प्लान है या फिर आपका एम ही यही है, तो आप बोल सकते हैं इंटेंट का जो सिनोनिम्स होगा प्लान होगा, एम होगा। प्रॉम्प्ट की बात कर ले मतलब होगा शीघ्र, तत्पर, ठीक है, इसको बोल सकते हैं क्विक, स्विफ्ट, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है, रैपिड भी बोल सकते हैं। और बात कर ले रेस्पाइट मतलब होता है मोहलत देना, जैसे बोलते हैं ना कोई मोहलत देते तो रेस्पाइट मतलब वही मोहलत होगा, तो आप इसको बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हो, इसके सिनोनिम्स की बात कर ले तो होगा इंटरलूड, ठीक है, और, और क्या बोल सकते हो, रेसेस, रेसेस, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपको सिनोनिम्स ही बताना है विवेसियस का। चार ऑप्शन है, इनर्जेटिक, फियरलेस, प्रॉस्पेरस, फ्रेंडली। चलिए फटाफट आंसर कीजिए, बहुत ही इजी है। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया। और विवेसियस का जो सिनोनिम्स होगा वो होगा इनर्जेटिक, ठीक है। विवेसियस मतलब होता है जिंदा दिल, ठीक है, विवेसियस जिंदा दिल, इनर्जेटिक, ठीक है। और, और भी सिनोनिम्स देख लो आप तो हो जाएगा ब्लिथ, ब्लिथ भी इसका सिनोनिम्स ही है। चलिए, और फियरलेस आपको पता ही है, जिसको डर ना हो। प्रॉस्पेरस आपको पता है समृद्ध, रिच, प्रॉस्पेरस रिच, समृद्ध हो। फ्रेंडली आपको पता ही है। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है मर्सी का, बहुत ही इजी वर्ड है और सिनोनिम्स बताना है। अभी तक आप लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा, तो चार ऑप्शन मिले हैं आपको, फटाफट आंसर कीजिए। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया और मैं इसका राइट आंसर बता दूं। तो मर्सी का जो सिनोनिम्स होगा वो होगा क्लेमेंसी, ठीक है। मर्सी मतलब क्या होता है, दया। क्या होती है मर्सी मतलब दया, क्लेमेंसी मतलब भी दया होती है। और इसके सिनोनिम्स की बात कर ले तो वो हो जाएगा पीटी, ठीक है। और बोले तो ग्रेस भी होगा इसका सिनोनिम्स। लिगेसी आपको पता है, परंपरा, परंपरा जो आपकी लिगेसी चली आती है परंपरा, इसको बोल सकते हैं हेरिटेज, हेरिटेज भी इसके सिनोनिम्स हैं, ठीक है। और क्या बोल सकते हैं इसको, बिक्वेस्ट भी बोल सकते हैं, बिक्वेस्ट भी इसका सिनोनिम्स हो जाएगा। क्लैरिटी मतलब आपको पता है स्पष्टता, ठीक है। लूसिडिटी बोल सकते हैं, लूसिडिटी, चलिए मैं लिख ही देता हूँ लूसिडिटी। और क्या बोल सकते हैं, और बोल सकते हैं क्लियरनेस, ठीक है, क्लियरनेस भी इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। प्लूरलिटी मतलब होता है अनेकता, ठीक है, अनेकता। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो हो जाएगा स्लीव और मेनी, ये इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको वन वर्ड बताना है ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। The act of washing oneself, ठीक है, चार ऑप्शन है, एब्लूशन, सॉल्यूशन, स्टीमिंग, बाथिंग। और ये मैंने सबसे फर्स्ट क्लास में ही डिस्कस किया था, हमारा फर्स्ट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन था the act of washing oneself का। तो आई होप आपको याद होगा, आपने अगर रेगुलर क्लास की होगी तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा एब्लूशन। और उसमें मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से बताया था और Mnemonics भी बताए थे, ठीक है। क्या Mnemonics बताया था और जो भी डिस्कस किया था, आप फर्स्ट क्लास जरूर देख लेना अगर आपको याद ना हो तो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट आपको ईडियम का मतलब बताना है। ये ईडियम जो है इनकरेक्टली, ठीक है, आपको इसको करेक्ट ईडियम बताना है कि ये करेक्ट ईडियम है कौन सा। आपको ऑप्शन भी मिला है चार और आपको हिंट भी मिल जाएगा। तो चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया। तो ये जो दिया है ये दिया hit me below the hand, तो ये कोई ईडियम नहीं होता। जो राइट ईडियम होता है वो कौन सा होता है, hit me below the belt, ठीक है। Hit me below the belt मतलब होता है क्या, बिहेव अनफेयरली, मतलब बेईमानी तरीके से कुछ भी करना। जैसे कि आप बॉक्सिंग की बात कर लो या फिर हाँ बॉक्सिंग की बात कर लो तो बेल्ट होता है, बेल्ट के नीचे मारना मतलब होता है अनफेयर माना जाता है, तो इसलिए कहा जाता है hit me below the belt मतलब होता है बिहेव अनफेयरली। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट आपको होमवर्क बताना है, a penny for your thought idiom है, इसका आपको मीनिंग बताना है। आप, आपके लिए मैंने ये पिक भी लगा दिया है ताकि आपको आसानी हो खोजने में इसका, तो आप इसको खोज के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं इसका आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको आज की क्लास कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं, ठीक है, और आपने कितना स्कोर किया ये भी बताना है, ठीक है। और अच्छी लगे हो वीडियो तो लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर कर दें जिनको भी vocab पढ़ना हो, ठीक है। और चैनल से सबको सब्सक्राइब कर लें और चैनल से जुड़े रहें। तो फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया लाता हूँ नए वोकैब्स के साथ। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।